हेलो स्टूडेंट, आज हम अर्धनारीश्वर चैप्टर के ऑब्जेक्टिव प्रश्न उत्तर को सॉल्व करेंगे और देखेंगे जो भी बिहार बोर्ड परीक्षा 2022 या इससे पहले पिछले एग्जामिनेशन में आए हुए आपके क्वेश्चन क्वेश्चन हैं, उनको बहुत अच्छे से सॉल्व करते हुए हम आगे आने वाले कुछ जो क्वेश्चन हैं 2023 में जो आने की संभावना है, हम उनको भी सॉल्व करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं objective questions chapter four अर्धनारीश्वर का, जिसके लेखक कौन थे? इनके लेखक हैं आपके, आपको जीवनी पढ़ाई थी हमने, रामधारी सिंह दिनकर जी हैं, ठीक है। तो आप लोग वीडियो के प्लेलिस्ट में जा करके, चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ हिंदी बिहार बोर्ड ट्वेल्थ के नाम से एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पर आप जा करके और हिंदी के सभी चैप्टर्स को वहाँ से पढ़ सकते हैं आप, ठीक है। और वहीं पर आपको रामधारी सिंह दिनकर जी की जीवनी अर्धनारीश्वर पाठ का आपका सारांश दिया हुआ है। और उसके बाद आज हम लोग जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने जा रहे हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। अर्धनारीश्वर किस अर्धनारीश्वर किसका कल्पित रूप है? मतलब किसकी कल्पना अर्धनारीश्वर के रूप में किसकी कल्पना की गई है? शिव पार्वती जी की, विष्णु लक्ष्मी जी की, इंदिरा साची की या किसी की नहीं? किसकी की गई है? शिव और पार्वती जी की। आपने पढ़ा था कि, और वैसे भी हम सभी जानते हैं कि अर्धनारीश्वर जो है, अर्धनारीश्वर का रूप शिव पार्वती को ही माना गया है, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पुरुष के रूप में पुरुष पुरुष रूप तो वृक्ष का बना है, पर नारी पर नारी को उसने बना दिया है। क्या? पुरुष तो वृक्ष बन गया है और नारी को उसने क्या बना दिया है? कली कली बनाया है, लहर बनाया है, लता बनाया है या छाया? ठीक है, तो इसमें क्या बनाया है उन्होंने? लता। कामिनी अपने साथ कैसे शांति लाती है? कामिनी अपने साथ कैसी शांति लाती है? उजड़ी हुई, लहराती हुई, यामिनी जैसी या छुई हुई? कैसी लाती है? यामिनी जैसी। दिनकर जी का जन्म कहाँ हुआ था? सिमरिया में हुआ था, थी सिमरिया में हुआ था, थिमरिया में हुआ था, छिमछिमिया में हुआ था या कैरिया में हुआ था? कहाँ हुआ था दिनकर जी का जन्म? सिमरिया में। रामधारी सिंह दिनकर जी का जन्म कब हुआ था? नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामधारी सिंह दिनकर जी का जन्म कब हुआ था? 1923 में हुआ था, 1908 में हुआ था या 1956 में, उन्नीस में? कब हुआ था रामसारी रामधारी सिंह दिनकर जी का जन्म? इसका सही उत्तर है ब, 1908 में हुआ था। रामधारी सिंह दिनकर जी की मृत्यु कब हुई थी? देखिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रश्न है जो आपको बिहार बोर्ड परीक्षा में हमेशा ही पूछे जाते हैं और इस साल भी आने की संभावना है, तो आप इसको अच्छे से कीजिए, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर है, उनकी मृत्यु कब हुई थी? सिक्स का डी, यानी कि नाइनटीन सेवेंटी फोर में, ठीक है। भारत दिनकर जी को भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार किस कृति के लिए मिला था? दिनकर जी को भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार किस कृति के लिए मिला था उनको? आइए देखते हैं इसका सही आंसर। तो दिनकर जी को किसके लिए, उर्वशी के लिए या दिनकर की डायरी, अर्धनारीश्वर, मिट्टी की ओर, किसके लिए मिला था उनको? सेवन, उर्वशी के लिए, ठीक है, उर्वशी के लिए मिला था ये इनको। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्धनारीश्वर की रचना, अर्धनारीश्वर किसकी रचना है? दिनकर जी की, बालकृष्ण भट्ट की या मलयज की? तो ये अर्धनारीश्वर जो है दिनकर जी की रचना है। कौन से रचनाकार बिहार से संबंधित हैं? जगदीश चंद्र माथुर, राम रामधारी सिंह दिनकर, राकेश मोहन, शमशेर बहादुर सिंह। तो इसमें सही आंसर है रामधारी सिंह दिनकर। इनका जन्म कहाँ हुआ था? बिहार में ही हुआ था। तो किस रचना की पंक्ति है? नारी स्वप्न है, नारी सुगंध है, नारी पुरुष की बाह पर झूलती हुई जूही की माला है। ये किस, ये जो पंक्तियाँ दी हुई है ये किसकी रचना है? ठीक है, तो अच्छा दो ऑप्शन नहीं दिख रहा है, तो आइए चलिए थोड़ा सा इसको जूमिंग कम कर देते हैं इसका, तो आपको ऑप्शन दिखने लगेगा। ठीक है, अब दिख रहा है आपको? हम्म, चलिए ठीक है, फिर से देख लेते हैं क्वेश्चन कि किसकी रचना है। नारी स्वप्न है, नारी सुगंध है, नारी पुरुष की बाह पर झूलती हुई जूही की माला है। तो ये रचना किसकी? प्रेमचंद्र की, अज्ञेय की, राकेश मोहन की या रामधारी सिंह दिनकर की? तो ये रचना जो है आपकी रामधारी सिंह दिनकर जी की है। रामधारी सिंह दिनकर, रामधारी सिंह दिनकर की रचना है, इसमें से कौन सी रचना है? अर्धनारीश्वर। रामधारी सिंह दिनकर की काव्य रचना है, इसमें से रामधारी सिंह दिनकर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रामधारी सिंह दिनकर जी की काव्य रचना क्या है? परशुराम की प्रतीक्षा, मिट्टी की ओर, अर्धनारीश्वर, व्हाट पीपल. तो इसमें कौन सी उनकी रचना है, काव्य रचना है आपकी?
परशुराम की प्रतीक्षा। ठीक है? किसकी रचना पर, किस रचना पर रामधारी सिंह दिनकर जी को साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ है? देखिए, ये जब हम आपको जीवनी पढ़ा रहे थे तो आपको बताया था कि ये ज़रूर प्रश्न पूछता है बिहार बोर्ड में, ठीक है? ये बोर्ड में ज़रूर प्रश्न पूछता है कि किस रचना पर रामधारी सिंह दिनकर जी को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। तो इसका सही उत्तर है बी, संस्कृति के चार उपाध्याय। बहुत मोस्ट इम्पॉर्टेंट है ये, इसको पढ़ लीजिएगा कि इसी रचना के के आधार पर उनको जो है साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था, ठीक है? आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्धनारीश्वर की विधा है। अर्धनारीश्वर की विधा क्या है? यानी अर्धनारीश्वर या कविता है, नाटक है, निबंध है, उपन्यास है। निम्नलिखित में से क्या है अर्धनारीश्वर? तो अर्धनारीश्वर जो है एक आपकी निबंध है, ठीक है। पराधीनता के कारण नारी अपने, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पराधीनता के कारण नारी अपने अस्तित्व की अधिकारिणी नहीं रही, कथन किस पाठ से संबंधित है? यह किस पाठ से संबंधित है? ओ सदा नीरा, संपूर्ण क्रांति, हंसते हुए मेरा अकेलापन, अर्धनारीश्वर। तो क्या है आंसर? अर्धनारीश्वर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामधारी सिंह दिनकर जी की कौन सी रचना है? सदानीरा, पल्लव, रश्मिरथी, कामायनी। इसमें से कौन सी रामधारी सिंह दिनकर द्वारा लिखी हुई है? तो इसका सही उत्तर है सी, रश्मि रथी। गांधी जी थे, गंधारी थी। गंधारी कौन थी? दुर्योधन की माँ थी, अर्जुन की माँ थी, कृष्ण की माँ थी, बलराम की। कृष्ण की तो माँ नहीं थी ये, बलराम की भी माँ नहीं थी। तो दुर्योधन और अर्जुन किसकी माँ थी? ये जो थी दुर्योधन की माँ थी। किसकी माँ थी? दुर्योधन की, क्योंकि अर्जुन की माँ तो कुंती थी, ठीक है ना। आइए, महाभारत देखा होगा सबने बचपन में, सभी को मालूम होगा। प्रेमचंद्र क्या थे? नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेमचंद्र जी क्या थे? गीतकार थे, कथाकार थे, फिल्मकार थे, संगीतकार थे। वो क्या थे? कथाकार थे। क्या लिखते थे? निबंध, ठीक है ना। <laughs> दिनकर जी किस युग के कवि थे? देखिए, ये जब हमने उनकी जीवनी पढ़ाई थी उसी समय बताया था कि दिनकर जी जो थे वो एक छायावादी युग के कवि हैं, ठीक है। और हम बोले भी थे कि आपसे ये प्रश्न पूछ सकता है। तो छायावादोत्तर काल का के कवि हैं ये, इसका सही उत्तर है। और आपको छायावाद का अर्थ भी बताया था।
आइए नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्कृति के चार अध्याय किसकी कृति है? संस्कृति के जो चार अध्याय हैं ये किसकी कृति है? गुलाब राय जी की, आचार्य सीताराम चतुर्वेदी की, हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामधारी सिंह दिनकर। यह किसकी रचना है? रामधारी सिंह दिनकर जी की। कौन सी कृति रामधारी सिंह दिनकर जी द्वारा लिखी हुई है? शुद्ध कविता की खोज, पुनर्रवा, स्मृति की रेखाएं, कविता के नए प्रतिमान। कौन सी है इसमें से? शुद्ध कविता की खोज, ठीक है। इसमें से कौन सी कृति रामधारी सिंह दिनकर द्वारा लिखी है? शुद्ध कविता की खोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी कृति रामधारी सिंह दिनकर द्वारा नहीं लिखी हुई है? देखिए, जब भी ऐसा प्रश्न पूछे आपसे बहुविकल्पीय में कि नहीं लिखी हुई है, तो उस प्रश्न को हल करने से पहले चाहे कोई भी एग्जाम हो आप दे रहे हो, नहीं को अंडरलाइन कीजिए। अक्सर उत्तर देते समय हमसे ये गलती हो जाती है कि हम नहीं को ध्यान नहीं देते और जो सही उत्तर होता है उसको ना छोड़कर हम गलत उत्तर दे देते हैं, ठीक है। तो इसको नहीं को जो है बहुत अच्छे से अंडरलाइन कर लीजिए और उसके बाद क्वेश्चन पढ़िए। तो कौन सी नहीं है इनकी रचना? तो इसमें से है आपका साकेत, ठीक है, ये इनकी नहीं है। What people इन्हीं की लिखी हुई है। उर्वशी भी रामधारी सिंह काव्य की भूमिका भी रामधारी सिंह दिनकर की है। ये क्या नहीं है? साकेत, ठीक है। तो ये क्लास यहीं पर ख़त्म होता है और आप सब लोग इस वीडियो को बार-बार देखें ताकि आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन अच्छे से तैयार हो जाए। Okay, thank you.